तो छत्तीसगढ़ व्यापम में जो है आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूँ पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में। जी हाँ, बहुत ही जल्द जो है छत्तीसगढ़ में पुलिस आरक्षक के पदों पर जो है भर्ती होने वाली है, जो कि आप ऐसे सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भर्ती है पुलिस आरक्षक के। तो जो भी स्टूडेंट जो पुलिस भर्ती परीक्षा में जाना चाहते हैं या जिनका ड्रीम्स है, जिनका एम है पुलिस बनना, तो आप सभी स्टूडेंट जो है अभी से तैयारी शुरू कर सकते हैं। देखो, इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है आपका फ़िज़िकल। अगर आपके फ़िज़िकल में शारीरिक दक्षता परीक्षा में अगर आपके अच्छे से मार्क्स आ जाता है, मतलब आपका सिलेक्शन जो है हो पाएगा। और इसके साथ ही रिटर्न एग्ज़ाम्स के प्रिपरेशन आप जो है किस तरह से कर सकते हैं, आपका हाइट कितना होना चाहिए, चेस्ट कितना होना चाहिए, कितना सेंटीमीटर आपका होना चाहिए, बिना फुलाए कितना सेंटीमीटर और फुलाने पर कितना सेंटीमीटर आपका जो है होना चाहिए फिज़िकल मेज़रमेंट में, वो सभी जानकारी आपको जो वीडियोस में जो है देखने को मिलेगा। तो छत्तीसगढ़ में पुलिस आरक्षक के पोस्ट जो है सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भर्ती है। अगर आप अच्छे से तैयारी करते हो, अगर आप अच्छे से मेहनत करते हो तो डेफिनेटली है कि इसमें आपको सक्सेस मिल पाएगा, डेफिनेटली है कि कामयाबी मिलेगा। अगर हम बात करें आपके सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न के, तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा में मैथ्स, रीजनिंग बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बहुत से स्टूडेंट होते हैं जो बाकी जीके हैं इसमें बहुत अच्छे से नंबर ला लेंगे, लेकिन मैथ्स में और रीजनिंग में अच्छे से क्वेश्चंस नहीं ला पाते हैं, जिसके वजह से कुछ नंबर के वजह से आपका सिलेक्शन फिर नहीं हो पाएगा। तो मैथ्स और रीजनिंग की प्रिपरेशन जो है किस तरह से करना है, देखो मैथ्स भी अगर आप बार बार प्रैक्टिस करोगे, कोशिश करोगे तो सॉल्व कर लोगे, लेकिन जो रीजनिंग होता है, तार्किक लॉजिक वाला, सामान्य मानसिक योग्यता वाला जो क्वेश्चंस रहता है, उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना इतना ज़्यादा इजी नहीं होता। जब तक आप फुल कंसंट्रेट नहीं करोगे, फुल फोकस नहीं करोगे, एफर्ट नहीं लगाओगे, मेहनत नहीं करोगे, तब तक आपका कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई नहीं हो पाएगा। तो छत्तीसगढ़ में पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपको एक ही बार तैयारी करना है, एक ही बार मेहनत करना है, और मैं तो कहता हूँ कि एक ही बार मेहनत करना है, एक ही बार तैयारी करना है, तो इतने अच्छे से मेहनत करो, इतने अच्छे से हार्ड वर्क करो कि फिर दोबारा मेहनत करने की ज़रूरत ही ना पड़े। एक बार अगर आप अच्छे से हार्ड वर्क करोगे ना, एक बार अगर आप अच्छे से मेहनत करोगे तो डेफिनेटली है कि सफलता मिलेगी ज़रूर, डेफिनेटली है कि कामयाबी आपको मिलेगा ज़रूर। कामयाबी के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, लेकिन धीरे धीरे से ही सही आपको रिज़ल्ट जो है मिलता ज़रूर है, आपको बेहतर रिज़ल्ट जो है ज़रूर मिल पाता है। तो पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा जो है आपके होने वाली है। और ये अगर हम बात करें तो आपके जो है अपकमिंग वैकेंसीज हैं। तो जो भी स्टूडेंट पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, आप अभी से जो है तैयारी कर सकते हो। देखो, नोटिफिकेशन के इंतज़ार बिल्कुल मत करना। जो स्टूडेंट नोटिफिकेशन के इंतज़ार में बैठे होंगे कि आज प्रेस विज्ञापित होगा, आज प्रेस रिलीज़ होगा, तब हम एग्ज़ाम्स की तैयारी करेंगे, तब हम गवर्नमेंट जॉब्स की प्रिपरेशंस करेंगे, तो ऐसी गलती बिल्कुल मत करो।
अगर ऐसी चीज़ें अगर आप सोचते हो तो कहीं पर भी आपका कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स क्वालिफाई नहीं हो पाएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, पुलिस आरक्षक की भर्ती जल्द ही आप लोगों के लिए होने वाली है, तो अभी से तैयारी कर सकते हैं, अभी से प्रिपरेशंस कर सकते हैं। तो जितना ज़्यादा आप अभी से तैयारी करोगे, जितना ज़्यादा आप अभी से प्रिपरेशंस करोगे, तैयारी करोगे, तो उतना ही ज़्यादा आपको कामयाबी मिल पाएगा, उतने ही ज़्यादा सफलता देन उतने ही सक्सेस आपको मिलेगा। तो कोशिश करते रहना, मेहनत करते रहना, हार्ड वर्क करते रहना। तो जितना ज़्यादा आप कोशिश करोगे, जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए जो है बेस्ट होगा, उतने ही ज़्यादा सक्सेस देन उतने ही ज़्यादा कामयाबी आपको फिर मिल पाएगा। इसलिए अच्छे से मेहनत करना, अच्छे से कोशिश करना, जितना ज़्यादा हो सके कोशिश करो, जितना ज़्यादा हो सके मेहनत करो और मेहनत किए बगैर परिणाम के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है। अगर आप अच्छे से तैयारी करते हो, मेहनत करते हो, तो यकीनन आपका सिलेक्शन हो पाएगा, यकीनन आपको कामयाबी जो है मिल पाएगा। और आरक्षक का पोस्ट ऐसा नहीं है कि बहुत ही इजी है, आपको मेहनत करने के लिए तैयारी करना पड़ता है, प्रिपरेशंस करना पड़ता है। तो प्रिपरेशन से सबसे मेन इम्पोर्टेंट है। देखो, रिज़ल्ट के बारे में सोचने से ना तो रिज़ल्ट मिलने वाला है, रिज़ल्ट के बारे में सोचने से ना तो कामयाबी मिलने वाला है। अगर आप प्रोसेस के बारे में सोचोगे, मेहनत के बारे में सोचोगे, हार्ड वर्क के बारे में सोचोगे, तो ही रिज़ल्ट मिल पाएगा, तो ही आपकी ज़िंदगी बेहतर हो पाएगा, तो ही आपको कामयाबी मिलेगा। तो इसलिए कोशिश के ऊपर ही भरोसा रखना, मेहनत के ऊपर ही बिलीव करना, खुद के ऊपर काम करना, भरोसा करना और मेहनत करते जाना है। जितना ज़्यादा आपका मेहनत होगा, जितना ज़्यादा आपका हार्ड वर्क होगा, उतने ही ज़्यादा आप आगे बढ़ पाएंगे, उतने ही ज़्यादा आपके सपने और उतने ही ज़्यादा आपके ड्रीम्स भी पूरे हो पाएंगे। एक ही चीज़ बोलना चाहता हूँ, सपने देखो, सपने जो है ना सच होते हैं। बस आपके सपनों में जान होनी चाहिए और उन सपनों को पूरा करने के आपके अंदर वो शिद्दत होनी चाहिए, उन सपनों को पूरा करने के आपके अंदर वो जज्बा, वो एफर्ट होना चाहिए। अगर आपके अंदर वो जज्बा है, अगर आपके अंदर वो एफर्ट है, तो आज नहीं तो कल आपको वो कामयाबी, वो सफलता जो है ज़रूर मिलेगी। जिस कामयाबी को आप पाना चाहते हो वो सभी कामयाबी मिलेगा, वो सभी रिज़ल्ट मिलेगी। तो लोगों के बारे में मत सोचो कि लोग क्या बोलते हैं, लोग क्या सोचते हैं, लोगों का थॉट प्रोसेस क्या है, लोगों का थिंकिंग प्रोसेस क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना। और छत्तीसगढ़ में पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा, पुलिस आरक्षक के पोस्ट आप लोगों के लिए होने वाली है, तो आप जो है अभी से तैयारी करो। पुलिस आपको बनना है, मेहनत आपको करना है और सिर्फ मेहनत करो, इतना जी जान से मेहनत करो, अपना हंड्रेड परसेंट लगा दो कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स के लिए कि दोबारा जो है मेहनत करने के, दोबारा फिर प्रिपरेशंस करने की ज़रूरत ही मत पड़े। इतना ज़्यादा तैयारी करो, इतना ज़्यादा मेहनत करो और मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी जो है शोर मचा दे। बहुत ही ज़्यादा मेहनत करो, हार्ड वर्क करो, जी तोड़ मेहनत करो। मैं तो यही बोलता हूँ, जी तोड़ कोशिश इतने ज़्यादा करना है कि दोबारा मेहनत ही ना करना पड़े, बहुत ज़्यादा मेहनत करो।
तब जाके कामयाबी मिलती है, तब जाके सक्सेस आपको जो है अचीव हो पाता है। तो छत्तीसगढ़ में पुलिस आरक्षक के जल्द ही आप लोगों के लिए भर्ती जो है होने वाला है और ये पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा आप से हर एक स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट है। तो जितना ज़्यादा आप तैयारी करते हैं, जितना ज़्यादा आप कोशिश करते हो, जितना ज़्यादा आप प्रिपरेशंस करते हो, उतने ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होता है, उतने ही ज़्यादा सक्सेस और उतने ही ज़्यादा सफलता आपको मिल पाता है। इसलिए मेहनत ही सबसे मेन इम्पोर्टेंट है। मेहनत के ऊपर भरोसा रखो और ख़ुद के ऊपर भरोसा रखो। कितना भी मुश्किल वक्त हो, कैसी भी परिस्थिति हो, कैसा भी बुरा टाइम हो, वो सभी बुरा टाइम, वो परिस्थिति जो है, सभी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएंगे अगर आप चाहो तो, अगर आप मेहनत करोगे तो। मेहनत करो, बस काम करते जाओ करते जाओ, रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा तुम्हारे मेहनत के according. So I hope videos पसंद आए हो आपको। वीडियोस अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जो है जितना ज़्यादा हो सके जो है शेयर करना। और इसी तरह से छत्तीसगढ़ में नए नए गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी से रिलेटेड, नए नए भर्ती परीक्षा से रिलेटेड महत्वपूर्ण वीडियो जो है मिलते रहेंगे। जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा आप तैयारी करोगे, जितना ज़्यादा आप प्रिपरेशंस करोगे, जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा आपके लिए बेस्ट होगा, उतने ही ज़्यादा सफलता और उतने ही ज़्यादा कामयाबी मिल पाएगा। तो अपने फैमिली में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में वीडियोस को शेयर कीजिए, उन स्टूडेंट्स तक पहुंचाओ जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं। तो आने वाले टाइम में भर्ती होगा।